वैसे तो अंडा करी आपने कई बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे। तो चलिए आज मैं लेके आई हूँ एकदम नया तरीका। वीडियो को पूरी एंड तक देखिए, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले हमें अंडे को उबाल लेना है। तो मैंने यहाँ पर पाँच अंडे लिए हैं। अगर आपको आलू ऐड करना है तो आप आलू भी ऐड कर सकते हैं। अंडा उबालने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। आठ से दस मिनट में हमारे अंडे सीज जाते हैं। ये देखिए, जब तक अंडे बॉईल होंगे तो हम दूसरी तरफ़ मसाला बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल ऐड किया है। गैस हमें हाई फ्लेम पे ही रखना है और दो प्याज को ये देखिए लच्छा काट रखा है, दे दिया है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन फ्राई करना है, बिल्कुल सुनहरी कलर। तेज गैस पे हमें अच्छे से करछी लगातार चलाना है और प्याज को अच्छे से सुनहरी कलर फ्राई करना है। याद रखें, प्याज को हमें जलाना बिल्कुल भी नहीं है। प्याज अगर थोड़ा सा भी जल जाएगा तो हमारा जो ग्रेवी है वो थोड़ा काला पड़ जाएगा, इसीलिए लगातार करछी चलाना है और हमारा प्याज ये देखिए इस तरह से फ्राई करना है। अब हम प्याज को अच्छे से उठा लेंगे। ये देखिए एक प्लेट में रख दिया है ठंडा होने के लिए। अब मैंने यहाँ छौंक लगाने के लिए दिया है हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून सौंफ और एक बड़े चम्मच में अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छे से मिक्स करेंगे। जब भी आप अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करें तो याद रखें लहसुन हमारे सिक्सटी परसेंट हो, अदरक का मात्रा कम हो और लहसुन ज़्यादा हो। गैस धीमी रख के मसाला को एक से दो मिनट तक फ्राई करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज टमाटर दिया है। टमाटर हमें बहुत ज़्यादा नहीं देना है, बारीक बारीक चॉप कर रखा है,
दे दिया है। अच्छे से करछी से मिक्स करेंगे और चार से पाँच मिनट तक धीमी आंच पे हमें टमाटर को अच्छे से पकाना है। याद रखें कच्चा बिल्कुल भी ना हो, अच्छे से पकाना है टमाटर को। जब तक हमारे टमाटर पकेंगे तो चलिए हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो प्याज को फ्राई कर रखा था तो एक मिक्सी जार में दे दिया है। अब हम ऐड करेंगे यहाँ पर चार चम्मच दही। याद रखें ये घर का फ्रेश दही हो या मार्केट से भी लेंगे तब भी फ्रेश हो। अगर खट्टी दही देंगे ना तो सब्जी का टेस्ट बिल्कुल बिगड़ जाएगा, तो इसलिए फ्रेश दही हो। ये देखिए हमने पेस्ट बना लिया है, देख सकते हैं बहुत फाइन पेस्ट बनाना है। ये देखिए दूसरी तरफ हमारे टमाटर भी बहुत ही अच्छे से सीज गए हैं और ये देखिए बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। लगभग पाँच मिनट लगा मुझे ये टमाटर सॉफ्ट करने में। अब जो हमने दही वाला मसाला रेडी किया है वो दे देंगे। मिक्सी जार को धोते हुए थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे।
कि हमारा जो मसाला है वो वेस्ट ना जाए। अब अच्छे से करछी से मिक्स कर देंगे। तो चलिए अब हम मसाला ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर दिया है, एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच के आसपास लाल मिर्च पाउडर दिया है। ये देगी मिर्च लाल मिर्च पाउडर है तो ज़्यादा स्पाइसी बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको अगर ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो थोड़ा सा काली मिर्च या हरी मिर्च भी दे सकते हैं। चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें मसाला को पकाना है कि जब तक घी रिलीज़ ना करे। ये देखिए मसाला बिल्कुल रेडी है, घी रिलीज़ होने लगा है। अब मैं यहाँ थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड कर दूँगी। याद रखें बहुत ज़्यादा कसूरी मेथी ऐड नहीं करना है तो सब्जी कड़वी हो जाएगा, हमें बस थोड़ा सा देना है। अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्यू सेकेंड के बाद हमें पानी ऐड कर देना है।
पानी बहुत ज़्यादा नहीं देंगे, एक कप के आसपास दिया है, ये देखिए देख सकते हैं। अब हमें ग्रेवी को अच्छे से उबाल आने के लिए छोड़ देना है। तो गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे पाँच से सात मिनट तक ग्रेवी को अच्छे से उबाल आने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए ग्रेवी हमारा बिल्कुल रेडी है। अब जो हमने अंडे को सिजा रखे थे तो मैंने ये देखिए बीच में से काट रखा है, दे दिया है। अब दो मिनट तक अच्छे से बॉईल आने के लिए छोड़ देंगे अंडे के साथ, जिससे
क्या जो मसाला है अच्छे से अब्जॉर्ब हुआ अंडे के अंदर।